1 अप्रैल आ चुका है और इसी के साथ ही शुरू हो चुका है नया वित्त वर्ष। जी हाँ, वैसे तो 1 जनवरी को हम लोग न्यू ईयर मनाते हैं, लेकिन 1 अप्रैल से ही नया वित्तीय वर्ष शुरू होता है, यानी फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत 1 अप्रैल से ही होती है। तो नए वित्तीय वर्ष में कई नियम लागू होते हैं और वो हमें काफ़ी प्रभावित करते हैं, हमारे लाइफ में काफ़ी इम्पैक्ट होता है उनका। तनख्वाह, टैक्स, सेविंग्स और वित्तीय क्षेत्र से जुड़े क्या-क्या नए नियम लागू हो गए हैं, आइए उनको जानते हैं। ईपीएफओ, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी ईपीएफओ ने फंड ट्रांसफर को ऑटोमेटिक बना दिया है। इस नए नियम के तहत ईपीएफ खाता धारक जैसे ही अपनी नौकरी बदलेंगे, उसके साथ ही उनका पुराना पीएफ बैलेंस नए खाते में ट्रांसफर हो जाएगा। यानी नई नौकरी शुरू करने पर आपको पीएफ बैलेंस ट्रांसफर करने के लिए ईपीएफओ को अर्जी देने की जरूरत नहीं होगी। यह ऑटोमेटिकली आपके नए नौकरी देने वाले के खाते में जमा हो जाएगा। एनपीसी, नेशनल पेंशन सिस्टम के लॉग इन प्रोसेस में 1 अप्रैल से बड़ा बदलाव होने जा रहा है। पीएफआरडीए और अब टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लागू कर रहा है। पीएफआरडीए अब टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लागू कर रहा है। इसके बाद कोई भी एनपीसी खाता धारक आधार बेस्ड ओटीपी के जरिए ही एनपीसी लॉगिन कर पाएगा। सरकार ने 15 मार्च 2024 को इस संबंध में सर्कुलर जारी किया था। नई टैक्स रिजीम 1 अप्रैल 2024 से नई tax regime default tax regime के रूप में लागू होने जा रही है। इसका मतलब यह है कि अगर आप खुद पुरानी टैक्स रिजीम नहीं चुनते हैं तो आपका इनकम टैक्स नई टैक्स व्यवस्था के मुताबिक ही कैलकुलेट किया जाएगा। नई टैक्स प्रणाली के तहत टैक्स ब्रैकेट में कोई बदलाव नहीं किया गया है, यानी अगर आपकी सालाना आय 7 लाख रुपए या इससे कम है तो आपको नई टैक्स रिजीम के तहत कोई आयकर नहीं देना होगा। SBI credit card, SBI bank की ओर से क्रेडिट कार्ड के नियम में बड़ा बदलाव किया गया है। नए नियम के तहत अब एसबीआई के सभी क्रेडिट कार्ड्स से किराए का भुगतान करने पर रिवॉर्ड पॉइंट्स नहीं मिलेंगे। ये बदलाव कुछ क्रेडिट कार्ड में 1 अप्रैल 2024 से, कुछ क्रेडिट कार्ड में 15 अप्रैल 2024 से लागू होने जा रहा है। फास्टैग, फास्टैग का भी नियम 1 अप्रैल से बदलने जा रहा है। अगर आपने 31 मार्च 2024 तक अपने फास्टैग के केवाईसी प्रोसेस को पूरा नहीं किया है तो आपका फास्टैग 1 अप्रैल से काम करना बंद कर देगा। लीव इनकैशमेंट, अभी तक प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों को लीव इनकैशमेंट पर 3 लाख रुपए तक की छूट दी जा रही थी, लेकिन अब सरकार ने इसे बढ़ाकर 25 लाख कर दिया है। आपको बता दें कि इस टैक्स बेनिफिट का लाभ कर्मचारी को तब मिलेगा जब वो नौकरी बदलेंगे या फिर रिटायर होंगे। वहीं अगर आप नौकरी के दौरान छुट्टी की जगह कैश ले रहे हैं तो इस लीव इनकैशमेंट पर आपको टैक्स भरना पड़ेगा, क्योंकि इसे भी सैलरी का हिस्सा माना जाता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। ताजा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहें darsh news.